आदी में परमिश्वर ने आकश और पृत्वी की सृष्टी की और पृत्वी बेडोल और सुनसान बढ़ी थी और गहरे जलके उपर अंध्यारा था तद परमिश्वर का आत्मा जलके उपर मंडला था तब परमिश्वर ने कहा उज्याला हो तो उज्याला हो गया और दिन और अंध्यारे को रात कहा तब आसांच हुए फिर बोर हुआ इस प्रकार पहला दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा जल के बीज एक ऐसा अंदर हो कि जल दो बाग हो जाए तब परमिश्वर ने एक अंदर करके उसके नीचे के जल और उसके उपर के जल को अलग अलग किया और वैसा ही हो गया और परमिश्वर ने उस अंदर को आकश कहा तता सांच हुई फिर बोर हुआ इस प्रकार दूसरा दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा आकश के नीचे का जल एक स्तान में इकटा हो जाए और सुकी भूमी दिखाई थे और वैसा ही हो गया और परमिश्वर ने सुकी भूमी को पृत्वी कहा तता जो जल इकटा हुआ उसको उसने समुत्र कहा और परमिश्वर ने देखा कि अच्छा है फिर परमिश्वर ने कहा पृत्वी से हरीकस तता बीच वाले चोटे चोटे पेड और फलताई वरिक्ष जिनके बीच उनी में एके की जाती के अनुसार होते है प्रित्वी पर उगे और वैसा ही हो गया तो प्रित्वी से हरीकास और चोटे-चोटे पेट जिन में अपनी-अपनी जाती के अनुसार बीच होता है और फलताई वरिक्ष जिनके बीच एके की जाती के अनुसार उनी में होते है उगे और पर प्रांच हुए फिरवर हुआ इस प्रकार तीसरा दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा दिन को रात से अलग करने के लिए आकश के अंदर में जोतियाम हो और वे चिनों और नियत समयों और दिनों और वश्च्रम के कारण है और वे जोत्याम आकश के अंदर में प्रति पर प्रकाश देने वाली भी डर है और वैसा ही हो गया तब परमिश्वर ने दो बड़ी जोतियां बनाई उमें से बड़ी जोति को दिन पर प्रबूता करने के लिए और चोटी जोति को रात पर प्रबूता करने के लिए बनाया और तारागंगी बनाया परमिश्वर ने उनको आकश के अंदर में इसलिए रखा की वे प्रतिप पर प्रकाश तें तता दिन और रात पर प्रभूता करें और उज्याले को अंध्यारे से अलेक करें और परमिश्वर ने देखा कि अच्छा है तता सांश्वी फिर बोर हुआ इस प्रकार चौ कूत ही बर जाए और पक्षी प्रित्विक के ऊपर आकश के अंदर में उठें इसलिए परमिश्वर ने जाती जाती के बड़े बड़े जल जंदूं की और उन सब जीवित प्राणियों की भी स्रिष्टी की जो चलते फिरते हैं जिन से जल बहूती बर गया और एक-एक जा आशिष्टी की फूलो फलो और समुत्र के जल में बर जाओ और पक्षी प्रित्विक पर बड़े तता सांच हुई फिर बोर हुआ इस प्रेकार पांचवर दिन हो गया फिर परमिश्वर ने कहा प्रित्वि से एक-एक जाती के जीवित प्राणि अधियत गरेलु और प्रित्विक के जाती जाती के अनुसर उत्पन हो और वैसा ही हो गया तो परमिश्वर ने प्रित्विक के जाती जाती के वन पश्चुम को और जाती जाती के गरेलु पश्चुम को और जाती जाती के भूमी पर सब रगने वाले जंदुम को बनाया और परमिश्वर न मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समान्था में बनाये और वे समुत्र की मचलियों और आकश के पक्षियों और गरेलू पशवों और सारी पृत्री पर और सब रगने वाले जन्दूओं पर जो पृत्री पर रगते हैं अधिकार रखें तब परमिश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन किया अपने ही स्वरूप के अनुसार परमिश्वर ने उसको उत्पन किया नर और नारी करके उसने मनुष्यों की स्रिष्टी की और परमिश्वर ने उनको आशिष्टी और उनसे कहा फूलो फलो और पृत्वी में बर ज पर रहने वाले सब जन्दूओं पर अधिकार रखो फिर परमिश्वर ने उनसे कहा सुनो जितने बीच वाले चोटे चोटे पेड़ सारी पृत्वी के ऊपर है और जितने विक्षों में बीच वाले फल होते हैं वे सब मेमने तुमको दियो है वे तुमारे बोजन के लिए है और जितने पृत्वी के पशु और आकश के पक्षी और पृत्वी पर रखने वाले जन्दू है जिन मेम जीवन को प्राण है उन सब के काने के लिए मेमने सब हरे हरे चोटे पेड़ दिये है और वैसा ही हो गया तब परमिश्वर ने जो कुछ बनाया था सब को देखा दो किया देखा कि वह बहुत ही अच्छा है तता सांच हुई फिर बोर हुआ इस प्रकार चटवा दिन हो गया आमेन आमें परमिश्वर ऑप्राण है उन सब काना आमेन वोर्मिश्वर ने जो कि वह बहुत हुआ हुआ आमें आमें एफए क्या राव खिर देखा बनाया आमें आमें। झाल झाल